सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं की हिंदी व्याकरण की पुस्तक आमोद भाग आठ के पृष्ठ एक सौ छियासठ पर दिए निबंध लेखन के बारे में जानेंगे कि निबंध किस प्रकार लिखा जा सकता है या निबंध किस प्रकार लिखा जाता है। यह कार्य आपको 26 अप्रैल 2021 को भेजा जाएगा। यह आवाज़ आपकी हिंदी की अध्यापिका सुमन शर्मा की है। अब सब बच्चे अपनी पुस्तक का पृष्ठ एक सौ छियासठ खोलकर रखें तथा व्याकरण की अभ्यास पुस्तिका भी खोलकर रख लें, क्योंकि मैं पढ़ाई के दौरान कुछ कार्य करने के लिए दूंगी। सब बच्चे ध्यानपूर्वक निबंध के विषय में पढ़ेंगे, सुनेंगे व समझेंगे। प्यारे बच्चों, निबंध का अर्थ है विधि पूर्वक एक सूत्र में बंधा हुआ, अर्थात क्रमबद्ध तरीके से लिखी गई रचना। साधारणतः निबंध के विषय परिचित विषय होते हैं, यानी जिनके संबंध में हम सुनते, देखते, जानते तथा पढ़ते रहते हैं, जैसे ऋतुएं, प्रकृति, धार्मिक व राष्ट्रीय त्योहार, मेले, स्थान, समस्याएं, दृश्य आदि।
बच्चों, गद्य की अनेक विधाओं में से निबंध लेखन अपने आप में एक कला है। अच्छे निबंध में स्पष्टता, सरसता, सरलता तथा कल्पना के साथ साथ मौलिकता का होना भी आवश्यक है। भाषा में मुहावरों, लोकोक्तियों तथा सूक्तियों का प्रयोग होना चाहिए। बच्चों, निबंध लिखते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। कौन कौन सी हैं वे बातें? पहली है, परीक्षा में विषय अपनी रुचि का चुनना चाहिए। जब आप परीक्षा दे रहे हों, तब जो भी विषय आपको अच्छा लगता हो, उसे ही चुनना चाहिए। नंबर दो, विषय चुनकर उसके सभी पक्षों पर विचार करना चाहिए। नंबर तीन, निबंध को अनुच्छेदों में लिखना चाहिए, अनुच्छेद पैराग्राफ्स में। चौथा है, भाषा इतनी सरल और स्पष्ट हो कि विषय आसानी से समझ में आ जाए। पांचवा है, विचारों में क्रमबद्धता और रोचकता होनी चाहिए। छठा है, शब्दों और वाक्यों का प्रयोग व्याकरण के नियमों के अनुसार होना चाहिए। सातवां है, व्यर्थ की बातों से बचना चाहिए। आठवां है, विषयांतर नहीं होना चाहिए। विषय से अलग बात नहीं होनी चाहिए। विषय कुछ और हो और आप कुछ और लिख रहे हैं। नौवां है, निबंध की रूपरेखा पहले बना लें, उसके आधार पर ही अनुच्छेद बनाकर लिखें।
अब है निबंध के प्रकार। निबंध कितने प्रकार के होते हैं या उन्हें लिखा जाता है। पहला है वर्णनात्मक निबंध। इसमें कौन सी चीज़ें आती हैं? आँखों देखी वस्तुएँ या ज्ञानेंद्रियों द्वारा प्राप्त भावों का वर्णन इनमें आता है। इनमें प्राकृतिक और अप्राकृतिक दोनों तरह के विषय आते हैं, जैसे वृक्ष, पशु पक्षी, सरिता, सागर, गांव, पर्वत, मेले आदि निबंध वर्णनात्मक निबंध कहलाते हैं। दूसरा है विवरणात्मक निबंध। इसमें घटनाओं, कथाओं, यात्राओं, जीवन चरित्र, आत्मकथा तथा संस्मरणों संबंधी निबंध आते हैं। तीसरा है विचारात्मक निबंध। इस श्रेणी के निबंधों में किसी विषय के पक्ष विपक्ष, हानि लाभ के विषय में प्रस्तुत विचार आते हैं। चौथा है भावात्मक विचार या भावात्मक निबंध। इस प्रकार के निबंधों में भावों की प्रधानता रहती है। सूक्ति संबंधी निबंध इसी श्रेणी में आते हैं। निबंध के आवश्यक मुख्य तीन अंग होते हैं। पहला है भूमिका या प्रस्तावना। इसके विषय का शब्दार्थ एवं भावार्थ व्यक्त करना चाहिए। यह संक्षिप्त, आकर्षक और सारगर्भित होना चाहिए। इसमें कौतूहल और जिज्ञासा जगाने की क्षमता होनी चाहिए, तभी पाठक निबंध पढ़ने के लिए प्रेरित होगा। दूसरा है विषय विस्तार या प्रतिपादन। इसमें विषय का विवेचन होता है। लगभग तीन अनुच्छेद बनाने चाहिए और प्रत्येक को एक शीर्षक देना चाहिए। विषय वस्तु क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित होनी चाहिए। अनावश्यक बातें इसमें नहीं आने देनी चाहिए। तीसरा है उपसंहार। निबंध की समाप्ति उपसंहार कहलाती है। निबंध की समाप्ति धीरे धीरे होनी चाहिए। इसमें कुछ शब्दों में निबंध का सार निहित होना चाहिए। इससे विषय का निष्कर्ष निकाला जा सकता है या पाठकों को एक संदेश दिया जा सकता है। बच्चों, आपने निबंध लेखन के विषय में समझा है कि किस प्रकार एक अच्छा निबंध लिखा जा सकता है। मुझे उम्मीद है कि आपने इस विषय को ध्यान से पढ़ा और समझा होगा। अब मैं आपसे विषय से संबंधित कुछ प्रश्न पूछूँगी।
इसके लिए आप पाँच मिनट का अंतराल लेंगे। इस अंतराल के दौरान पूछे गए प्रश्नों के उत्तर आप अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। प्रश्न एक है, निबंध कितने प्रकार के होते हैं? प्रश्न दो, निबंध के कितने अंग होते हैं? प्रश्न तीन, निबंध में उपसंहार कब लिखा जाता है? बच्चों, अब आपका अंतराल का समय समाप्त हुआ। अब मैं आपको इन प्रश्नों के उत्तर बताऊंगी। उत्तर एक, निबंध चार प्रकार के होते हैं। क, वर्णनात्मक निबंध, विवरणात्मक निबंध, विचारात्मक निबंध और चौथा है भावात्मक निबंध। उत्तर दूसरा, निबंध के तीन आवश्यक अंग होते हैं। उत्तर दो, निबंध के तीन आवश्यक अंग होते हैं। क, भूमिका या प्रस्तावना, ख, विस्तार, विषय विस्तार या प्रतिपादन, ग, उपसंहार। भूमिका या प्रस्तावना, विषय विस्तार या प्रतिपादन और उपसंहार, ये तीन आवश्यक अंग निबंध के हैं। उत्तर तीन, निबंध की समाप्ति उपसंहार से होती है। बच्चों, अब मैं आपको गृह कार्य करने को दूंगी, जिसे आप अपनी हिंदी व्याकरण की अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। गृह कार्य। बच्चों, जीवन में पड़ोस का क्या महत्व है?
विषय पर 200 या 250 शब्दों में एक निबंध आप अपनी व्याकरण की अभ्यास पुस्तिका में लिखेंगे। क्या लिखेंगे? जीवन में पड़ोस का महत्व। अब ये लिखने से पहले आपने कौन-कौन सी बातें ध्यान में रखनी है, इसके लिए हम संकेत बिंदु बना लेते हैं। भूमिका, पड़ोस का महत्व, मेरे पड़ोसी की सहृदयता और उसके बाद में उपसंहार। सभी बच्चे इन संकेत बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए इस निबंध को लिखेंगे। ये सारे संकेत बिंदु हैं, इनको आपने ध्यान में रखना है, तब आप निबंध लिखेंगे। धन्यवाद।